Welcome to the Hobby Classes. Hobby Classes में आज हम Newspaper से Basket बढाना सिखेंगे और इसके लिए हम लेंगे Newspapers, Caesar औरे Newspaper की Basket बढाने के लिए हम Newspaper के 16 Yellow Rolls लेंगे और around 6 to 7 हम Brown Rolls लेंगे यह रोल्स पनाने के लिए हम यूस पेपर की इतने साइस की कटिंग देंगे और उसे सिंप्ली इस नीडल से रोल करते हुए इस तरह से रोल करते हुए हब सभी रोल्स तयार कर लेंगे और उन पर एक्रेलिंग कलर से कलर कर देंगे पास्किट का बेस बनाने के लिए हम रोल्स को इस तरह रखेंगे यह हमने एट रोल्स लिए हैं अब इनको हाथ से इस तरह प्रेस करेंगे अब एक और रोल लेते हुए इस तरह से निटिंग स्टार्ट करेंगे इस तरह अब जो रोल्स नीचे हैं इन्हें हम उपर करेंगे इस तरह से इनको थोड़ा क्लोज करतेंगे अब हम इन फोर रोल्स पर एक और रोल रखेंगे और जो रोल्स हमने उपर फोल्ड किये थे उन्हें छोड़ देंगे अब फिर से जो रोल्स नीचे हैं इन्हें उपर करेंगे आप इन फोर रोल्स पर एक और रोल्स रखेंगे और जो रोल्स उपर किये थे उन्हें फिर से छोड़ें अगेर जो रोल्स नीचे हैं उन्हें उपर करेंगे और इन रोल्स पर फिर से एक रोल रखेंगे और जो रोल्स को छोड़ देंगे अब हम लास्ट रोल्स रखेंगे हमने एट रोल्स से ही इनको निट किया है लास्ट रोल्स रखेंगे के बाद इस रोल्स पर थोड़ा सा ग्लू दगाई और उसी ताइटली प्रेस करेंगे अब इटको इंको इंको डिस्टेंस सेते हुए थोड़ा एज़स कर लेंगे अब जो रोल्स उपर है यह इंक पर ग्लू लगाएं इनक ग्लू लगाकर पेस करतेंगे अब लगाएं अब बड़बस करतेंगे अब़बस करतेंगे अब़बस करतेंगे प्लूपपबस करतेंगे अब इत पर थोड़ा वेट रखकर इत को ड्राइ होने देगी अब इसे टर्न करेंगे और इसके एक कॉर्णर पर ये ब्राउम कलर का रोल पेस्ट करेंगे इस तरह से प्रेस करेंगे इसे फिर से टर्ट करेंगे बास्केट की साइट्स तयार करने के लिए हम इसके सभी रोल्स को उपर की तरफ फोल्ड करेंगे बास्का हैकश आई बास्काहिए पॉमै actual का ये स ambiguous ट...... बास्का है बास्काथ इस तरह से और थोड़ी देर प्रेस करके इन्हें छोड़ूं अब हम बास्केट की साइट्स की निटिंग स्टार्ट करेंगे इसके लिए जो रोल्स नीचे हैं उन्हें अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और ये ब्राउन ड्रोल को ऊपर मारे रोल्स पर इस तरह प्रेस करेंगे अब ऊपर के रोल्स को छोड़ देंगे सेकिंड लाइन में भी जो रोल्स नीचे की तरफ हैं उन्हें इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और ये ब्राउन ड्रोल को इस तरह से रख कर ने छोड़ अब हम इसमें एक और रोल्स एड़ करेंगे और इसकी थर्ड लाइन बनाने के लिए फिर से जो रोल्स नीचे की तरफ है उन्हें इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसलिहां से प्रेस करते हुए इस तहां से अपिने शोड़ इसी तरफ फोल्ड लाइन में भी जो नीचे की तरफ रोल्स है उन्हें अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे इसी तरह सेकिंड लाइन बनाने के लिए भी जो रोल्स नीचे की तरफ है उन्हें अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे जावाज गल्सी और दागतें की तरफ पी क्षोदें पांसी और भी डागती और पी क्षों तरफ चोरदेंगे अच्छी तरह से अज्जस्ट करते हुए जो रोज नीचे की तरफ है नेटिंग करते जाएंगे इसी तरह थर्ड लाइन को निट करते हुए भी हम जो नीचे की रोल से हैं इन्हें उपर फिक करेंगे फोल्ड यह छोड़तेंगे अब यह हमारी थर्ड लाइन भी कप्लीट हो गई है अब यहां पर हम ग्लू लगाकर इसी लॉक करतेंगे अब हम यह एक्स्ट्रा रोल्स को कट कर देंगे जो आउटसाइड है उनको इन्साइड पेस्ट करेंगे और जो इन्साइड है उनको आउटसाइड पेस्ट कर देंगे अब हमारी यह बास्केट बिल्कुल तयार है अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीचेगा थैंक यू झाल